हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि dhara 306 ऑफ आईपीसी क्या होती है। आज हम इस वीडियो में इस सेक्शन को बिल्कुल ही सिंपल वे में समझेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल law updates को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे द्वारा दी गई न्यू इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। dhara 306 ऑफ आईपीसी डील करती है अबेटमेंट ऑफ सुसाइड से। अबेटमेंट का मतलब होता है फ्रेंड्स किसी को उकसाना और सुसाइड का मतलब होता है खुदकुशी करना। तो इसका मतलब अब ये होता है कि कोई पर्सन किसी अदर पर्सन को उकसाए आत्महत्या करने के लिए, तब उस पर्सन पर यह धारा लागू होगी। फ्रेंड्स, किसी भी अपराध को करने के पीछे दो रीज़न होते हैं, एक नॉलेज और दूसरी उसकी इंटेंशन। पर दोस्तों, अगर हमारा नॉलेज भी ना हो और ना ही इंटेंशन हो उसको मारने का, पर वो मर जाता है, तो ऐसी स्थिति में आईपीसी में क्या प्रोविज़न है? आईपीसी की dhara 306 अबेटमेंट ऑफ सुसाइड में अगर कोई पर्सन किसी का नाम लिखकर सुसाइड कर देता है तो dhara 306 के अंतर्गत मुकदमा दर्ज किया जाता है। यानी कोई पर्सन आपके दबाव में आकर या परेशान होकर आप उस पर्सन को मेंटली या फिजिकली टॉर्चर कर रहे हैं या ब्लैकमेल कर रहे हैं और दूसरा पर्सन सुसाइड कर लेता है तो उसमें आपको दोषी माना जाएगा और आईपीसी की dhara 306 के तहत मुकदमा दर्ज होगा। अब एक एग्जाम्पल से हम dhara 306 को समझ लेते हैं। सपोज एक पर्सन ए है और बी एक लेडीज़ है, तो ए बी को उकसाते हैं किसी काम को करने के लिए, बट वो डायरेक्टली नहीं बोल रहा है, वो उसे सेक्सुअली हरासमेंट या सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए उकसा रहा है, बट बी नहीं मानती है और एक की टॉर्चर करने के कारण बी सुसाइड कर देती है। लेते हैं। सपोज एक पर्सन ए है और बी एक लेडीज़ है, तो ए बी को उकसाते हैं किसी काम को करने के लिए, बट वो डायरेक्टली नहीं बोल रहा है, वो उसे सेक्सुअली हरासमेंट या सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए उकसा रहा है, बट बी नहीं मानती है और एक की टॉर्चर करने के कारण बी सुसाइड कर देती है। तो ए ने उसे अबेटमेंट ऑफ सुसाइड के लिए उकसाया और क्राइम कंडक्ट हो गया 306 ऑफ आईपीसी का। तो इसी सेक्शन के अंडर एक केस आता है Rajesh versus state of Haryana. इस केस के अंदर फ्रेंड्स राजेश एक लड़की का भाई होता है। तो 2019 में सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट, ये ऑफेंस था 2002 का। इसमें 2000 में शादी हो जाती है और राजेश लड़की का भाई होता है। तो लड़की के हस्बैंड के साथ कहासुनी और लड़ाई झगड़ा हो जाता है और 2002 में वो सुसाइड कर लेता है।
और एक लेटर छोड़कर जाता है कि दहेज का झूठा आरोप लगाया था मुझ पर और मुझे मारा पीटा भी गया था। तो राजेश को कोर्ट यहाँ बरी कर देता है क्योंकि सुसाइड उसने अगले साल किया था और रिसेंट में उसके साथ कोई भी नोकझोंक नहीं थी जो उसे सुसाइड करने की ज़रूरत पड़ जाए। तो कोर्ट ने यहाँ माना कि जो गैप था सुसाइड का वो बहुत लंबा था और राजेश ने कोई भी डाउरी की डिमांड नहीं की थी, तो राजेश को यहाँ कोर्ट बरी कर देता है। तो अगर हम इसमें सज़ा की बात करते हैं तो इसमें अपराधी को 10 साल तक की सज़ा है और ये एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है और ट्रायल बाय सेशन कोर्ट है। तो इस वीडियो में हमें ये सीखने को मिलता है कि कभी किसी को इतना अबेटमेंट मत कीजिए कि आपकी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाए। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।